क्या नाम हुआ आपका?
रमज़ान खान, गुजरात के,
कहाँ के रहने वाले हैं? गुजरात में कहाँ के?
वापी वापी से।
वापी के रहने वाले हैं।
मोदी बिल्कुल जानते हैं परिवार, परिवारवादी तो मोदी जी है नहीं। भाई मोदी जी का जो परिवार है वो पूरा हिंदुस्तान जान रहा है और हिंदुस्तान की आवाम इस बार 2024 में मोदी को ही लाएगी। नहीं, मोदी का परिवार बिल्कुल है, ये हिंदुस्तान की आवाम ही मोदी जी का परिवार है और जो उनके कार्यकर्ता हैं मोदी जी के समर्थक हैं। बिल्कुल हम भी हैं मोदी का परिवार, हम भी कार्य बिल्कुल मानते हैं, हम मोदी जी के परिवार में ही हिस्से में हैं।
आप भी मानते हैं?
हिंदुस्तान का हर एक बच्चा मोदी जी का परिवार है।
सब पूरा हिंदुस्तान मोदी का ही परिवार है और मोदी जी आने वाले हैं हंड्रेड हंड्रेड परसेंट.
आने वाले हैं? हंड्रेड परसेंट आएँगे?
Yes yes.
परिवार परिवार ही होता है जिसने पैदा किया परिवार तो होता ही है परिवार से ही पैदा होता है आदमी अन्यथा तो होता नहीं है ठीक है ना?
जी। जी।
और जिस पूरे देश को चला रहे हैं उनका परिवार हम ही है।
इससे फ़ायदा होगा नरेंद्र मोदी को और अगला इलेक्शन दो हज़ार चौबीस का इलेक्शन में नरेंद्र मोदी ही आएगा।
हम्म।
दो हज़ार चौबीस के चुनाव चिन्ह भाजपा जीतेगी, ये यकीन में, यकीन से कहता हूँ और कोई सरकार नहीं आएगी। और अब की बार चार सौ पार जाएगी।
प्रेडिक्शन। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है Pyara Hindustan पर। तो 2024 लोकसभा चुनाव जो है वो बेहद नजदीक है, कभी भी आचार संहिता जो है वो लग सकती है। इसी बीच आपको बता दें, जो 2014 में देखने को मिला, 2019 में देखने को मिला, वही कहीं ना कहीं 2024 में भी चुनाव में देखने को मिल रहा है। जब 2014 का चुनाव आया, उस समय जब Narendra Modi as a PM candidate declare किए गए एनडीए की तरफ से, उस समय कांग्रेस ने ये प्रचार किया, विपक्ष ने, जो भी का विपक्ष है उस समय कांग्रेस सत्ता में थी, उन्होंने ये प्रचार किया कि ये जो है वो चाय वाला है, चाय वाला कैसे प्रधानमंत्री बन सकता है। 2019 का चुनाव आया, फिर कहा गया कि चौकीदार चोर है। मोदी, पीएम मोदी की ब्रांडिंग जो है वो एज ए चौकीदार होने लगी और कांग्रेस ने कहा चौकीदार चोर है। फिर क्या हुआ नतीजा वो भी सबके सामने था। अब 2024 का चुनाव आ चुका है और इसमें भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। बिहार में हुई रैली के समय जो लालू प्रसाद यादव की तरफ से कहा गया है, उसके बाद सोशल मीडिया पर हर जगह जितने भी बीजेपी से जुड़े हुए बड़े पदाधिकारी हैं वो इस पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं। दरअसल लालू प्रसाद यादव ने कहा कि नरेंद्र मोदी जो हैं, पहले एक तो कहा कि वो हिंदू नहीं है, दूसरी तरफ कहा कि उनका कोई परिवार नहीं है, कुछ नहीं है, वो नहीं जानते परिवार कैसे जो है चलाया जाता है, हम पर परिवारवाद की टिप्पणी करते हैं। और साथ ही साथ ये भी कहा कि जब नरेंद्र मोदी जी की माता का निधन हुआ तो मोदी ने बाल नहीं मुंडवाए आपने। अब उसके बाद क्या हो रहा है, गृह मंत्री अमित शाह से लेकर के तमाम जितने भी बड़े नेता हैं वो सब अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर ब्रैकेट में लिख रहे हैं मोदी का परिवार, यानी कि अपने आप को लिख रहे हैं कि हम हैं मोदी का परिवार। इनके कहने से कुछ नहीं होता। इस समय इंडिया गेट पर मैं मौजूद हूं और यहां पर आई जनता से जानेंगे कि उनकी क्या प्रतिक्रिया है इस पर, क्योंकि 2014 में कैंपेन चलाया गया कि ये तो चाय वाला है, 2019 में चलाया गया कि चौकीदार चोर है, और उसका क्या नतीजा हुआ सबने देखा। अब आइए बात करते हैं यहाँ पर जो लोग आए हुए हैं कि इनकी इस पर क्या राय है, इनको इस पर क्या लग रहा है। लोग हैं उनसे बात करेंगे। सर यहाँ आ जाइए, क्या नाम हुआ आपका?
रमज़ान खान, गुजरात के,
कहाँ के रहने वाले हैं? गुजरात में कहाँ के?
वापी वापी से।
वापी के रहने वाले हैं। अच्छा अभी 24 का चुनाव आ गया है और क्या लग रहा है इस बार क्या माहौल होने वाला है 24 के चुनाव?
चौबीस के चुनाव का माहौल यही है कि मोदी सरकार है।
अच्छा इसी बीच आप गुजरात से भी हैं और नरेंद्र मोदी भी गुजरात से हैं। अभी लालू प्रसाद यादव की तरफ़ से बड़ा हमला किया गया है। कहा गया है कि मोदी का कोई परिवार नहीं है, कुछ नहीं है, वो क्या जानते हैं परिवार को? क्या कहेंगे आप इस पर?
मोदी बिल्कुल जानते हैं परिवार, परिवारवादी तो मोदी जी है नहीं, भाई मोदी जी का जो परिवार है वो पूरा हिंदुस्तान जान रहा है और हिंदुस्तान की आवाम इस बार 2024 में मोदी को ही लाएगी।
तो क्या लग रहा है ये 2014 में भी स्टेटमेंट्स आई थी कि चाय वाला कैसे पीएम बन जाएगा, फिर 19 में आई कि चौकीदार चोर है, अब इस बार ये चल रहा है कि मोदी का कोई परिवार नहीं है।
नहीं, मोदी का परिवार बिल्कुल है, ये हिंदुस्तान की आवाम ही मोदी जी का परिवार है और जो उनके कार्यकर्ता हैं मोदी जी के समर्थक हैं। इस वजह से मोदी जी इस बार 2024 की चुनाव में बहुमत से हिंदुस्तान को आगे लेके जाने की कोशिश करेंगे और लेके जा भी रहे हैं। और आज हिंदुस्तान जिस तरह से चल रहा है, हर जगह, हर स्टेट में, हर राज्य में जितनी भी कामें हो रही हैं, आज मोदी सरकार के द्वारा ही हो रही हैं। जैसे कि रास्ते का काम, जितने भी आयोजक, जितने भी आयोजन, आयोजक आ रहे हैं या जितने भी बजट पास हो रहे हैं, तो मोदी मोदी सरकार में सबसे ज़्यादा बेहतर काम और बजट ज़्यादा से ज़्यादा दिया गया है। इस वजह से हिंदुस्तान की सारी आवाम मोदी सरकार की ही परिवार है।
रमज़ान जी, जैसे आपने जो ज़िक्र किया कि कार्यकर्ता जो हैं वो उनका परिवार है, अब उसके बाद हम सोशल मीडिया पर लगातार देख रहे हैं, चाहे अमित शाह हो, चाहे बाकी जो यहाँ पर बीजेपी के पदाधिकारी हैं, वो सबने ब्रैकेट में लिखना शुरू कर दिया, हम हैं मोदी का परिवार।
बिल्कुल, हम भी हैं मोदी का परिवार, हम भी कार्य बिल्कुल मानते हैं, हम मोदी जी के परिवार में ही हिस्से में हैं।
आप भी मानते हैं?
हिंदुस्तान का हर एक बच्चा मोदी जी का परिवार है। आज जितनी भी जितनी भी योजना हिंदुस्तान के अंदर आ रही है, ज़ाहिर सी बात है मोदी जी के होने की वजह से जो भी यहाँ पे हमें फ़ायदा या आज जो हम यहाँ आराम से घूम रहे हैं या इस यहाँ की इंफ्रास्ट्रक्चर दिल्ली की हो चाहे पूरे हिंदुस्तान की हो, आज जो भी डेवलपमेंट हो रहा है मोदी जी के सरकार के द्वारा हो रहा है। हम मोदी के समर्थक हैं और हम मोदी जी को ही आगे देखेंगे चुनाव के चुनाव के दौरान।
पंद्रह पहले फ़ेज़ में पंद्रह टिकटें जो है वो अनाउंस कर दी गई हैं बीजेपी की तरफ़ से गुजरात।
जी जी, पता है जी। दमन, सिलवास, दीव सारी आ, कुछ राज्य के हिंदू गुजरात के राज्य के भी अनाउंसमेंट हो गए हैं और वहाँ पे पूरा बहुमत मोदी जी सरकार, बीजेपी पार्टी जो आज गारंटी ले रही है सारी चीज़ों का। और हम गुजरात का परिवार, गुजरात की आवाम, ज़ाहिर सी बात है मोदी जी सरकार को ही आगे लेके आएगी। धन्यवाद।
धन्यवाद। जी, आपका क्या नाम है?
बस कामरान अंसारी हम भी गुजरात से ही हैं।
आप, उन्होंने अपनी राय रखी, आप अपनी रखी है। कामरान जी, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
बस गुजरात के साथ।
गुजरात में कहाँ के?
वही वापी।
वापी के। आपको क्या लग रहा है जो अभी कहा गया है लालू प्रसाद यादव की तरफ़ से कि मोदी का तो कोई परिवार ही नहीं है?
वो सब पूरा हिंदुस्तान मोदी का ही परिवार है और मोदी जी आने वाले हैं हंड्रेड Hundred percent.
आने वाले हैं? हंड्रेड परसेंट आएँगे।
Yes.
आपका क्या नाम है?
कुलदीप नाम है सर मैं
कुलदीप जी का, यूपी में कहाँ के?
आगरा का।
आगरा के रहने वाले हैं। तो 2014 में कैंपेन चलाया गया कि चाय वाला कैसे प्रधानमंत्री बन जाएगा।
देखो जी
19 में चलाया चौकीदार चोरा है। अभी ये शुरू कर दिया इन्होंने कि मोदी का तो कोई परिवार नहीं है, इनकी जब माता जी का देहांत हुआ बाल नहीं मुंडवाए, कुछ नहीं किया।
देखो ऐसा कुछ नहीं होता है। परिवार परिवार ही होता है जिसने पैदा किया परिवार तो होता ही है। परिवार से ही पैदा होता है आदमी।
जी जी,
अन्यथा तो होता नहीं है। ठीक है ना? और जिस पूरे देश को चला रहे हैं उनका परिवार हम ही है।
आप हैं उनका परिवार, मानते हैं,
बिल्कुल आपसे ही उनकी बिल्कुल उनसे ही जुड़े हुए हैं साहब।
बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप।
हाँ बिल्कुल उनसे ही जुड़े हुए हैं सर।
तो ऐसा क्यों, ऐसा लगाव क्यों है?
क्यों? वो हमारे लिए बहुत सहूलत दे रहे हैं सुविधा दे रहे हैं मोदी जी। हर चीज़ से व्यवस्था कर रहे हैं हमारी।
ये कहा गया लालू प्रसाद यादव की तरफ़ से इनकी कोई संतान नहीं है, कुछ नहीं है,
नहीं देखो लालू प्रसाद जी के जो उस टाइम पे ये लालू प्रसाद जी रेल मंत्री रहे थे ठीक है ना? उस टाइम पे इन्होंने जो घोटाला किया था।
नौकरी के बदले जमीन।
हाँ नौकरी बदले बदले। उससे तो ये हमारी सरकार जो आई है मोदी जी की सबसे बेहतरीन सरकार है सर हमारी। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया।
बढ़िया है। राहुल गांधी भी अभी इन दिनों यात्रा पर हैं, अभी कुछ दिन पहले पहुँचे हुए थे आगरा के आसपास।
बिल्कुल पैदल यात्रा की थी इन्होंने।
पहले पैदल की थी, अब गाड़ी पे कर रहे
गाड़ी पे अब की तो मालूम नहीं पहले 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 हाँ।
पहले पैदल की थी, हाँ।
इंदिरा गांधी के टाइम में हमारे जब बचपन था उस टाइम पर शासन इनका अच्छा था। अब व्यवस्था इनकी ख़राब है अब तो हमें बीजेपी चाहिए सर।
तो अब व्यवस्था खराब है इनकी।
हाँ हाँ बिल्कुल।
क्या कारण लगता है इसके पीछे आपको? आपने जो ज़िक्र किया, यानी कि आप लंबे समय से देख रहे हैं पॉलिटिक्स को, तो क्या कारण लग रहा है ये कांग्रेस का जो अभी डाउनफॉल आ गया?
डाउनफॉल ये आ गया कि जैसे राजीव गांधी थे जब तक तो सही रहा उसके बाद में राहुल गांधी आए उन्होंने कुछ डैमेज रखा है कुछ भी अब अपने कह नहीं सकते खुल के।
जी जी,
हाँ और बीजेपी हमारे लिए काफ़ी सुविधा दे रही है।
सुविधा दे रही है।
काफ़ी सिलेंडर वगैरह लेडीज़ों को खाना पीने की व्यवस्था है ना घर के लिए पैसा बनाने के लिए पैसा गृह गृह प्रवेश के लिए पैसा काफ़ी सरकार हमारे लिए मदद कर रही है गरीब लोगों
आगरा से एसपी बघेल को मिला है टिकट फिर।
हाँ बिल्कुल सर एस पी वगैरह बिल्कुल सर।
अच्छा, तो सीटें कितनी लग रही हैं इस बार आपको? कांग्रेस बीजेपी कितनी रह सकती हैं पाँच सौ तरतालीस में?
पाँच सौ तैंतालीस में जो बीजेपी की कम से कम आपको मान लो तीन सौ से पक्की हैं पूरे बहुमत से आएगी पूरी बहुमत आएगी बीजेपी की पूरी बहुमत।
बहुमत आ जाएगी। चलिए ठीक है। आपका क्या नाम हुआ?
निवेश बिहारी निवेश बिहारी
निमेश बिहारी, नाम में ही बिहार है। कहाँ के रहने वाले हैं?
बिहार गोपालगंज।
बिहार में कहाँ के? गोपालगंज के रहने वाले हैं। सुना आपने ये स्टेटमेंट अभी बहुत वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर लालू यादव का, तो क्या लग रहा है ये अ, अभी चुनाव आ रहा है, अभी ये जो स्टेटमेंट है इससे फायदा होगा लालू यादव को या नुकसान होगा?
हाँ सुना था। इससे फ़ायदा होगा नरेंद्र मोदी को और अगला इलेक्शन 2024 का इलेक्शन में नरेंद्र मोदी ही आएगा।
हम्म।
2024 के चुनाव चिन्ह भाजपा जीतेगी, ये यकीन में, यकीन से कहता हूँ, और कोई सरकार नहीं आएगी।
तो क्या लग रहा है क्यों ऐसी स्टेटमेंट्स दी जाती हैं कि मोदी का कोई परिवार नहीं है, कुछ नहीं है, संतान नहीं है, हिंदू नहीं है, कुछ नहीं है?
मोदी का परिवार है या नहीं है उससे कोई मतलब मोदी बोल, बोलते हैं कि हम हिंदुस्तानी है, उतना ही काफ़ी है।
उतना काफ़ी है।
हाँ।
मतलब हिंदुस्तानी होना चाहिए, परिवार है नहीं है वो बात की बात।
वो बात की बात नहीं है।
हाँ।
हम हिंदुस्तानी है और हिंदुस्तान के लिए अपनी जान दे सकते हैं, इतना रहना चाहिए अपने अंदर।
हाँ। हाँ। तो बिहार में कब क्या माहौल चल रहा है अभी?
बिहार में माहौल चल रहा है, किसी के माहौल काम के नहीं आएगा और आएगा तो सिर्फ बीजेपी सरकार आएगी और कुछ।
कितनी सीटें ला सकती है बीजेपी? टोटल टोटल देश भर प्रेडिक्शन।
और अब की बार चार सौ पार जाएगी।
चार सौ।